वेलेंटाइन्ज डे पर कपल्स हो जाएए सावधान मुंबई पुलिस की आप पर है नजर वेलेंटाइन्ज डे से पहले मुंबई पुलिस का ओपरेशन ओल आउ कई जगहों पर पड़ेगी मुंबई पुलिस की रेड 14 फरवरी दुनिया में वेलेंटाइन्स डे की रूप में मनाया जाता है जिसे प्यार का दिन कहा जाता है जिसमें प्यार करने वाले एक दूसरे के साथ समय बिताते हैं प्यार भरी बाते करते हैं और घूमते हैं लेकिन इस साल विलेंटाइज डे पर कपल्स को ज़रा सावधानी बरतनी पड़ेगी क्योंकि मुंबई पुलिस के नजरे वेलेंटाइज डे के दिन بाहर के साथ ही होटल्स पर भी है महानगर में कानुन विवस्ता को बनाए रखने के लिए बुंबई पुलिस द्वारा ओप्रेशन आल आउट शुरू है इस उप्रेशन के तहत ऐसे हंगामा करने वाले बनमाशों को सावधानी बर्यतनी पड़ेगी जो लोग इस वेलेंटाइन डे के मौके पर मार पिट करने की कोशिश करते हैं वेलेंटाइन डे से पहले इस प्रकार के ओप्रेशन चलाए जाने से 14 फरवरी के आसपास हंगामा करने वाले बनमाशों का मनोबल कम होता है वेलेंटाइन डे भले ही 14 फरवरी को आता है लेकिन वेलेंटाइन डे से जुड़े दिन 7 फरवरी से ही शुरू हो जाता है इसने मुंबई पुलिस के मुताबिक मुंबई पुलिस पहले सही ओप्रेशन ओल आउट अभियान की शुरुवात कर दी है जिसके तहत होटल, लॉज और कई जगहों पर पुलिस ने तलाश की जिसमें 1113 से अधिक होटल, लॉज रेस्टोरेंट और 671 समेदन शिल्ट ठिकानों के अलावा लोगों के तहने वाली जगह शामिल है इस दोरान ओपरेशन ओल आउट चला कर मुंबई पुलिस ने 24 घंटे के बीतर फरार चल रहे 28 आरोपियों को गिरफतार किया है सिर्फ होटल या रेस्टोरेंट के साथ ही मुंबई पुलिस द्वारा बहानों की भी जाच की जारी है आपको बता दे ओपरेशन ओल आउट अभियान को साल में कई बार चलाया जाता है जिसमें नए साल के आज़ पास बेलेंटाइन्स डे गणतंत्र दिवस स्वतंत्रता दिवस समेट अन्य दिन यह अभियान चलाया जाता है निउस ब्यूरो इन 24 निउस